निन्दा से घबरा कर अपने लक्ष को ना बदलें क्योंकि लक्ष मिलते हैं निन्दा करने वालों की राय बदल जाती है सपनू को पाने के लिए समझदार नहीं पागल बनना पड़ता है सबसे बड़ा गुरू ठोकर है खाते जाओ सीखते जाओगे तभी तक पूछे जाओगे जब तक काम आओगे चिरागों के जलते ही तिलियों को बुझा दिया जाता है उन पे ध्यान मत दीजिए जो आपकी पीठ पीछे निन्दा करते हैं इसका सीधा सा अर्थ है यह आप उनसे दो कदम आगे हैं जब लोग खपा होना सुरू हो जाएं तो आप समझ लेना आप सही रहा पे हो वक्त तुम्हारा है चाहो तो सोना बना लो चाहो तो सोने में गुजार दो दाबों की आहमिएत अपने जगा है सहब सबक तो वही आद रहता है जो वक्त और लोग सिखाते हैं जिन्दगी से एक सबक मिल गया है मुझे अगर अकर में रहोगे तो लोग आउकात में रहेंगे लोगों से डरना छोड़ दो इच्चत खुदा देता है लोग नहीं